नमस्ते, मैं Kumar Utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स है, वह है Fruticulture. Fruticulture मीन्स होता है फ्रूट का कल्टीवेशन। कहाँ? बिहार में। तो यह बहुत महत्वपूर्ण है कि बिहार जो हमारे शुरू से ही फ्रूट उत्पादन के लिए बहुत ही अच्छा प्लेस माना जाता है, क्योंकि यहाँ गंगेटिक प्लेन है और बहुत सारी नदियाँ जो है हमारे लिए वरदान साबित हो रही है। इसलिए हम लोगों के लिए यह बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं कि फ्रूट कल्चर पर हम लोग अध्ययन करें और उसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। आप जानते हैं कि बिहार से संबंधित बीपीएससी में आपको लगभग प्रत्येक साल तीस से लेकर के चालीस प्रश्न हर साल आते हैं। तो बीपीएससी में यह बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, इसको ध्यान में रखिए, क्योंकि एग्रीकल्चर का यह एक सब भाग है, सब टाइप्स है। तो उस पर हम आपको चर्चा कर रहे हैं। बहुत ही शोधपरक और काफ़ी समीचीन इसके बारे में बतलाने जा रहे हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे। क्या आप जानते हैं कि हमारे राज्य में कुछ ऐसे फल हैं जो विश्व स्तरीय हैं? क्या आप जानते हैं कि वह विश्व स्तरीय जो आ, आपको फ्रूट्स हैं, आ, फल हैं, वह कौन से हैं? दूसरी बात है, हमारे यहाँ जो आ, आ, आपको फ्रूट्स हैं जिसमें आपको लीची है, आम है, केला है, आपको पपीता है, ये सब जो आपको अमरूद है, तो ये सब जितने भी आपको फ्रूट्स बता रहे हैं, फल बता रहे हैं, यह बहुत बहुत ही अच्छा उत्पादन देने की स्थिति में आप पहुँच रहे हैं। अब बिहार सरकार आपको आपको सब्जी और फ्रूट्स के उत्पादन पर विशेष रूप से ध्यान दे रही है, इसलिए यह एक बर्निंग टॉपिक भी है, इसलिए इसको ध्यान में आप लोग रखेंगे, यह आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा बीपीएससी, यूपीएससी या अन्य परीक्षाओं के लिए। आइए मैं शुरू कर रहा हूँ कि इम्पॉर्टेंट फ्रूट्स ऑफ बिहार कौन-कौन है, जो हमने अभी चर्चा किया है। लीची है, आपको मैंगो है, आपको बनाना है, आपको पाइनएप्पल है, इसके अलावे जो है पपाया है, गुआवा है, वाटरमेलन है, मस्क मेलन है, गूसबेरी है, ये सब महत्वपूर्ण हमारे यहाँ फ्रूट्स है।
बिहार में आपको बता देते हैं कि शाही लीची जो है मुजफ्फरपुर का और मैंगो जो है मालदा का या माल मालदा मैंगो जो है बहुत अच्छी वेराइटी है। वैसे जर्दा का की सुगंध जो है, खुशबू जो है, फ्रेगनेंस जो है पूरे विश्व में अब तहलका मचाने जा रही है, इसलिए हम लोगों को इसके बारे में जानकारी होना चाहिए। आइए हम आपको इकोनॉमिक सर्वे जो है 2018 से 19 के आधार पर आपको फ्रूट्स जो बिहार में उत्पादन कर रही है 2017-18 का मैं आपको बता रहा हूँ। मैंगो जो है आपको लगभग 15 लाख टन पैदा कर रही है। गुआवा जो है, अमरूद जो है आपको लगभग 4 लाख टन प्रोवाइड कर रही है। लीची जो है 2.3 फोर लाख टन दे रही है। बनाना जो है आपको पंद्रह दशमलव फाइव वन लाख टन दे रही है। पाइनएप्पल है वन पॉइंट सेवेंटीन लाख टन दे रही है। पपाया पॉइंट फोर्टी फोर लाख टन दे रही है। हाईएस्ट शेयर इन एक्रेज अगर हम कहेंगे तो मैंगो का आपका बहुत ज़्यादा क्षेत्रफल बड़ा है जहाँ पर उत्पादन होता है, जो 49 आपको 49 ऑफ टोटल एरिया का 49.4 प्रतिशत क्षेत्रों में यह जो होता है 2017-18 का यह आंकड़ा है। अब आपको इसका फसल का फैलाव है। मैं इन केस ऑफ प्रोडक्शन है आपको बनाना जो है 36.7 प्रतिशत ऑफ टोटल फ्रूट प्रोडक्शन के 2017-18 के आंकड़ा में या आपको 36.7 प्रतिशत दे रहा है। तो अगर हम इसके फैलाव की डिस्ट्रीब्यूशन और इसका आपको फैलाव एरिया के दृष्टिकोण से आम सबसे अधिक है, 49.4 प्रतिशत है। उत्पादन के हिसाब से कहेंगे तो जितने भी फल हैं उसमें 36.7 प्रतिशत आपका प्रोडक्शन जो है बनाना का है। तो यह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण डेटाबेस था, इसलिए मैंने आपको चर्चा किया है। जितने भी आपको फल हैं उनका उत्पादन का भी हम लेटेस्ट आपको डेटाबेस दे रहे हैं, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। मैं आपको बता रहा हूँ यह एक ऐसा चैप्टर है जो पीटी में भी पूछे जाएंगे बीपीएससी के, उसके बाद जो है आपको मेंस में भी एक प्रश्न रहते हैं और इसका जो लोग ज्योग्राफी रखे हैं उन लोगों के लिए तो है ही महत्वपूर्ण, उसके अलावे या आपको जीएस में ज्योग्राफी में भी पूछे जाएंगे और इकोनॉमिक्स में भी पूछे जाएंगे। तो यह जो है आपको ब्रह्मा जी के चार मुख होते हैं, तो यह चार मुख वाला यह फल टॉपिक्स है जिसमें पीटी में भी पूछे जाएंगे, बीपीएससी के मेंस में आपको ज्योग्राफी के में भी पूछे जाएंगे और जीएस में ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स दोनों में आएंगे। तो चार समझिए कि इसका बेनिफिट्स है पढ़ लेने से, और इसका काफ़ी हम विस्तार पर काफ़ी समीचीन व्याख्या कर रहे हैं। यह जल्दी इतना डिटेल्स मिलेगा नहीं आपको, इसलिए आप इसको ध्यानपूर्वक आप समझेंगे। मैं आपको बताने जा रहा हूं अमरूद के बारे में। अमरूद जो है वह गुआवा अंग्रेजी में कहलाता है। इसमें आपको इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस आपको के बारे में आपको बता रहे हैं। देखिए गुआवा जो है यहाँ पर आपको कितना सुंदर मनभावन गुआवा है। यहाँ पर दूसरी वेराइटीज़ जो अभी आई है आपको भागलपुर सबौर से निकाल माने इसका उत्पादन अब शुरू होने जा रहा है। यह आपका ब्लैक वेराइटी है जो आपको एंटीऑक्सीडेंट तो है ही, मिनरल और विटामिन्स है, एंटी एजिंग में यह फ़ायदा करता है। यह देखने में आपको यह डीप रेडिश या कहिए ब्लैक है, ब्लैक आपको कहलाता है, ये ब्लैक गुआवा है। और लेकिन इसके भीतर अगर आप काटेंगे, इसका वर्टिकल सेक्शन करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके भीतर में लाल है। तो देखने में जो उसका कवर जो है, स्किन जो है, आपका छिलका जिसको हम लोग कहते हैं वह ब्लैक है और भीतर रेडिश है। तो एक अलग आनंद देता है, एक अलग सीनरी प्रोड्यूस करता है जो मनभावन लगता है, लोग चाहते हैं खाएं। और यह सबसे बड़ी बात है ये एंटीऑक्सीडेंट्स है और सब उससे भी है कि आज सभी लोग चाहते हैं कि हम बच्चे और जवान बने रहें, तो यह जो है सो आपको एंटी एजिंग है। एज आपको समझिए कि आपको लगेगा कि आप जवान हैं, तरोताज़ा है, जिस तरह से यह आपको अमरूद है उसी तरह से। तो यह इसलिए आज इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है। आ, सरकार इसको उसके इसके उत्पादन के लिए बहुत जोर शोर भी लगा रही है। आइए मैं आपको बता देता हूँ इसका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस क्या-क्या है। तो आप समझ सकते हैं यह गुआवा जो होता है विटामिन सी का बहुत बड़ा सोर्स है, पेक्टिन है, कैल्शियम है, फास्फोरस है, ये सब इसकी चीज़ें पाई जाती है। यह प्रो, प्रोसेस्ड फूड बनाने में भी, फूड प्रोडक्ट बनाने में भी बहुत हेल्पफुल है। जैसे आप देखते होंगे अमरूद का जाम मिलेगा, जेली मिलेगा, नेक्टर मिलेगा। नेक्टर भी बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद आप देखेंगे कि इसके आपको जो जेली है उससे पूरी बनता है और वह पूरी जो है रेड कलर और प्रेजेंट टेस्ट और एरोमा सुगंध बहुत ही अच्छा होता है। यह पूरी जो होता है इसका उपयोग जो होता है जूस बनाने में, आपको केक बनाने में, पुडिंग बनाने के लिए, सॉस बनाने के लिए, आइसक्रीम और जैम और जेली बनाने में भी इसका उपयोग होता है। यह आपको बहुत ही अच्छा है और इस पूरी को आप बहुत दिनों तक रख सकते हैं। आजकल कई शेप में आपको ऐसे जनरली आपको रेक्ट आप देखेंगे रेक्टेंगुलर शेप में होता है, ठीक है ना। जैसे आम का अमावट बनता है उसी तरह से यह गुआवा का भी आपको रेक्टेंगुलर शेप में मार्केट में मिलेगा। पूरी इसको कहा जाता है, लोकल नेम है पूरी। और यह इससे आप जब कभी भी हो इसमें आपको इसको जूस भी बना सकते हैं, केक भी बना सकते हैं, सॉस भी बना सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा रहता है, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। प्रोडक्शन इसका आपको बताएंगे 2018-19 में इसका प्रोडक्शन जो है आपका गुआवा का थ्री दशमलव सेवेंटी फोर लाख टन हो गया। यह एक बहुत बड़ी बात है इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार। वैसे इसका 2017-18 का यह आपका ईयर का आपका आंकलन है, डाटा है, इसको ध्यान में रखेंगे। वेराइटी जो है इसका जो है हफ्सी है, आ, आपको हरी झा है, हरिझा है, सद, सरदार है, आ, आपको अलाह इलाहाबाद सफ़ेदा है, एप्पल है, कलर है, चितीदार है, सिलेक्शन एट है और ब्लैक गुआवा है, ब्लैक गुआवा है। मैं आपको बता देता हूँ ब्लैक गुआवा जो है आपको बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा यह डेवलप किया गया है। यह एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग में यह बहुत हेल्पफुल है। या जो है इसमें विटामिन ए बी तो रहता ही है, विटामिन सी जो है आपको अगर 100 ग्राम अगर हम फ्रूट की बात करेंगे उसमें 250 मिलीग्राम विटामिन सी होता है। परसेंटेज इसका कैल्शियम का परसेंटेज और आयरन का परसेंटेज भी बहुत ज़्यादा होता है। इसमें मल्टी बिना मल्टी विटामिन और मिनरल भी खूब पाए जाते हैं। इसका डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो नालंदा है और रोहतास है, भोजपुर है, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण है, लेकिन सबसे लीडिंग प्रोड्यूसर जो है सो नालंदा है। तो इसको ध्यान रखेंगे, नालंदा में सबसे ज़्यादा अधिक उत्पादन होता है, इसको आप एकदम भूलिएगा नहीं। चलिए मैं आपको बता रहा हूँ हमारी सरकार के द्वारा कौन-कौन से इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। तो हॉर्टिकल्चर के प्रोडक्शन के लिए यहाँ पर कई न्यू टेक्नोलॉजी और न्यू इरिगेशन फैसिलिटी की व्यवस्था की गई है। एग्रीकल्चर रोड मैप थर्ड में आपको ऑर्गेनिक कल्टीवेशन और मार्केटिंग के लिए और मार्केटिंग के लिए स्पेशली आपको फल के लिए और आपको सब्जी के लिए माने विशेष सुविधाएं दी जा रही है। कंस्ट्रक्शन ऑफ, आपको मैं बता रहा हूँ, construction of low cost storage unit की व्यवस्था की जा रही है। Development of cool chain for marketing and fresh vegetables and fruits and vegetables है। Promoting a cultivation and vegetables in roof tops है। Establishment of tissue culture laboratory यहाँ पर बनाया गया है। बनाना कल्टीवेशन के लिए बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है आपको सबौर में है, जो आपका बनाना का प्रोडक्शन का काम स्टेट में कर रही है। और वह नई टिश्यू कल्चर से क्या होता है, टिश्यू कल्चर से ये होता है कि बीमारी रोग निरोधक क्षमता वाले वेराइटीज़ का डेवलपमेंट होता है और कई न्यू उसमें एलिमेंट उसमें इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, जिसके चलते वह और भी ज़्यादा लाभदायक होता है। और उसका शेप एंड साइज जो है सो और बड़ा होता है, अट्रैक्टिव होता है। तो टिश्यू कल्चर के द्वारा इस बनाना को और डेवलप किया जा रहा है। बिहार में मखाना फॉक्स नट जो होता है करीब करीब पूरे कंट्री का 90 परसेंट जो है आपका यहीं पर पैदा हो, उत्पादन होता है। तो मखाना जो है बहुत ही न्यूट्रिशनल वैल्यू इसका बहुत है, तो वो भी सरकार के डेवलपमेंट में मखाना भी आता है। लीची सुरक्षा अभियान जो है वह आपको लीची के प्रोडक्शन को संवर्धन के लिए और सुरक्षा के लिए भी कई तरह की योजनाएं बिहार सरकार के द्वारा शुरू की गई है। तो यह हमारा इनिशिएटिव है हॉर्टी हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट का और बिहार सरकार के द्वारा दी जा रही है और बहुत सारे प्लानिंग अभी चल रही है कि इसको और भी बेटरमेंट किया जाए। बिहार सरकार का यह सबसे बड़ा नज़रिया है कि वह चा, चाहती है आपको मुख्य रूप से एग्रीकल्चर रोड मैप का जो प्रावधान है माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा यह किया गया कि पूरे भारत में हर थाल में आपको हमारी सब्जी मिले और हर सुबह जो है फल उनके प्लेट में मिले। तो यह हर थाल की जो बात हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी करते हैं तो यह दो चीज़ों से पूरा होता है, सब्जी से और आपको फल से। तो सब्जी और फल दोनों के उत्पादन में आ, हमारी सरकार कृत संकल्पित है। बिहार सरकार से आ, आ, दृढ़ संकल्पित है और इस दृढ़ संकल्पना के चलते यह काम काफ़ी तीव्र गति से हो रही है। मैं मैंगो की बात कर रहा हूँ, आम का है। आम जो है मैंगो का बहुत अच्छा प्रोडक्शन बिहार में होता है और मैंने बोला कि आम का यहाँ पर उत्पादन कई ज़िलों में होते हैं। जैसे आपको हमने दिखा रहे हैं आपको। सबसे पहला तो मैं आपको बताऊंगा इस चंपारण में खूब होते हैं, सीतामढ़ी में खूब होता है इसका, उसे मुजफ्फरपुर एरिया में खूब होता है, दरभंगा में खूब होता है। और यह सबसे अधिक अगर हम एक ज़िले की बात करें, टॉप मोस्ट करेंगे, जैसे गुआवा में नालंदा टॉप है, उसी तरह से आपको आम के उत्पादन में सबसे अधिक जो है दरभंगा का है। दरभंगा में असल में क्या है कि यह मेडाइवल काल में जो अकबर द ग्रेट थे, सम्राट अकबर थे, उनके द्वारा दरभंगा में दस हजार से अधिक आम के पौधे लगाए गए और जिसके कारण यहाँ पर क्या हुआ, उसी समय से यहाँ पर आम को आ, हर एक सुख दुख में आम के चीज़ों का उपयोग किया जाता है। इवन आपको बता रहे हैं कि आम का जो भी आपका कोई भी आपका कर्मकांड होते हैं, कोई भी कर्मकांड, चाहे आपको उपनयन संस्कार होते हैं उसमें भी आम के पल्लव की बात होती है। अगर गृह प्रवेश करते हैं तो उसको मूज की रसरी में लोग आम के आपको डंठल को, पल्लव को लगाते हैं। कोई भी पूजा पाठ में हुआ तो आम के कलश में आम का डंठल रखा जाता है। आपको बताते हैं श्राद्ध कर्म में तो ऐसा है कि आपको दाह संस्कार की क्रिया में आम की लकड़ी एकदम निहायत है, ठीक है ना। वहाँ पर ऐसा आपको नॉर्थ बिहार में ऐसी मान्यता है कि आम की लकड़ी नहीं मिलेगी तो उनको स्वर्ग में स्थान नहीं मिलेगा। तो आम की लकड़ी का आपको बता रहे हैं, सुख दुख दोनों में है। और सबसे बड़ी बात है फसल जो है, इसकी फसल और सुगंध के कारण दरभंगा क्षेत्रों में सबसे अधिक उत्पादन आम का होता है। इसके बाद जो है कुछ मैं इस चारों, यह जो चारों आपको दिखा रहे हैं, यह जो क्षेत्र जो आपको हम दिखा रहे हैं, यह जो क्षेत्र है यह आम के लिए बहुत प्रसिद्ध है। करीब करीब चौबीस दशमलव एट, चौबीस दशमलव एट प्रतिशत पूरे बिहार के आम के उत्पादन इस क्षेत्रों में होता है। तो यह तो बहुत बड़ी बात हो गई कि पूरे उत्पादन का समझिए लगभग प्रति पच्चीस प्रतिशत यह होता है। यह क्षेत्र चार है जिसमें दरभंगा, मुजफ्फरपुर, ईस्ट चंपारण और सीतामढ़ी है। वैसे आपको भागलपुर भी क्षेत्र में आम का उत्पादन खूब होने लगा है, ठीक है ना। और छिटपुट तो पूर्णिया वगैरह सब में है, लेकिन ये चार मुख्य है और भागलपुर सेकंड पोजी माने दूसरा सेक्टर आता है, दूसरा क्षेत्र आता है, वह भागलपुर का है। आइए मैं आपको मैंगो के बारे में बता रहा हूँ कि यह जो है आपका यह जो चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत है वह आपको दो हज़ार अठारह उन्नीस का डेटाबेस है। क्षेत्र तो आपको हम बता ही दिए हैं। इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 के आधार पर हमारा उत्पादन चौदह दशमलव इक्यासी लाख टन हुए हैं। दो हज़ार सत्रह अठारह में उत्पादन हुए हैं हमारे यहाँ। हमारे यहाँ वेराइटीज़ भी बहुत सुंदर वेराइटीज़ सब है जो बहुत ही मनमोहक है, स्वादिष्ट है और इसकी अलग टिंज ऑफ टेस्ट है, टिंज ऑफ टेस्ट जिसको हम लोग कहते हैं, और एरोमा तो इसका बहुत ही सुंदर है। मैं आपको बता देता हूँ, एक वेराइटीज़ है आपको जर्दालू आम। जर्दालू आम आप देखेंगे खास करके इस चंपारण में बहुत होता है जर्दालू आम, और सीतामढ़ी शिवहर में भी होता है। तो वहाँ पर आपको बता देते हैं कि उसका अगर आप ए, एक से दो फल अगर आप रखते हैं घर में, छोटा सा ही होता है और शुरुआत में ही उत्पादन उसका होता है। मैं आपको बता रहा पूरा घर को सुगंधित कर देगा, इतना बढ़िया यह होता है। तो इसमें है मालदा है, बम्बैया है, फजली है, मल्लिका है। मल्लिका अभी नई वेराइटी आई है। आम्रपाली भी बहुत सुंदर वेराइटी है, छोटी छोटे से पौधा है, उसमें उत्पादन अच्छा होता है। गुलाब खास है, किशन भोग है, हिम सागर है, जर्दालू है, लंगड़ा है। अंबिका 2000 अभी सबसे लेटेस्ट वैरायटी में अंबिका 2000 आया है और अरुणिका 2008 में आया है। मीन्स वर्ष के आधार पर इसका नामकरण कर दिया गया अंबिका और अरुणिका, यह दोनों बहुत बढ़िया है। अल्फांसो पहले गोवा में होता था और यह एक्सपोर्ट वेराइटीज था, लेकिन अब यह अल्फांसो आम यहाँ पर उत्पादन होता है। आपको बता रहे हैं कि हवेली खड़गपुर जो है मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ पर जो आपको पहाड़ी है, उसी पहाड़ी के नीचे पहले बैरन ज़मीन था, लेकिन लोगों के उत्साह से वहाँ पर हुआ। और मैं गया भी हूँ वहाँ पर, लोची बगल में अमरपुर है, तो कई छोटे-छोटे गांव सब है वहाँ पर। हम देखे कि सैकड़ों आपको हेक्टेयर में उत्पादन हो रहा है। वहाँ से अल्फांसो आम जो है सो कई बार आपको मालूम हुआ कि हमारे परम आदरणीय राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री जी और अन्य लोगों को वहाँ से ट्रेन में रख करके एक बॉगी ट्रेन आम भेजा गया। तो अल्फांसो केवल अब गोवा में नहीं होता है, यहाँ पर भी होने लगा है। चौसा और दशहरी जो यूपी के हमारे बॉर्डर साइड में काफ़ी उत्पादन होता था, अब यहाँ भी चौसा और दशहरी आने लगा है। भदैया में भी सुकुल वगैरह है, आपको हम लोगों के मीन्स भादो तक आपको उत्पादन होता है आम का। तो आम यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लोग आम पर खाना बहुत पसंद भी करते हैं। मैं आपको आगे आ रहा हूँ लीची। लीची के बारे में तो कहना क्या है, आपको यह जान लीजिए, बिहार में यह लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ लीची है। बिहार जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ लीची है। आपको यह ज्योग्राफिकल इंडिकेशन जो होता है, जीआई टैग जो होता है, 2018 में इसको मिल भी गया, तो यह बहुत खुशी की बात है। आप देख रहे हैं छोटा सा पौधा है, इसका तीन शाखा है और देख रहे हैं कितना मनभावन लगता है इसकी हरियाली के बीच में यह लाल लाल फल लटके हुए हैं। आपको यह ज़मीन से थोड़ा सा उठा हुआ रहेगा और बहुत ही अच्छा लगता है इसके बगीचे में जाने पर। और यह जो है आपको कहाँ कहाँ पाया जाता है वो भी बता देते हैं, इसका डिस्ट्रीब्यूशन बता देते हैं। वैसे लार्जेस्ट तो है मुजफ्फरपुर में है यह, लेकिन पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, दरभंगा, बेगूसराय और खगड़िया में भी इसका उत्पादन होता है। मुजफ्फरपुर का जो लीची है, शाही लीची, यह बहुत महत्वपूर्ण है। यही शाही लीची का हम चित्र आपको दिखा भी रहे थे। और जबकि यहाँ पर विदेशों में चीन, ताइवान और थाईलैंड, बांग्लादेश भी उत्पादन करती है, लेकिन अगर इसके सामने उसको रखिएगा तो वह जो रखे हुए हैं लीची वह माने लज्जित हो जाएंगे, क्योंकि इसकी कलर, इसकी सुगंध, इसके जो पल्प है, गुद्दा है, वो भी, और इसके खाने का अलग जो एरोमा है, टेस्ट है, जो टिंज ऑफ टेस्ट है, वह शाही लीची का नाम ही है शाही, ठीक है ना। यह समझिए कि शाही है ही लीची, मीन्स बादशाही लीची इसको कहा जा सकता है। यह टेस्ट है इसका, बहुत सुंदर है लीची का। मैं आपको थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन मैप के आधार पर बता देता हूं कि यह ज़्यादा आपके दिमाग में रहेगा, क्योंकि पीटी में यह आपको अगर थोड़ा सा मैप ध्यान रहेगा तो हो जाएगा। और दूसरी बात, मेंस में भी मैप अगर से आप लिखते हैं, मैप के द्वारा रिप्रेजेंटेशन देते हैं, एक्सप्रेशन करते हैं, तो आपको ज़्यादा मिलेगा नंबर। देखिए, हम मैं आपको यह क्षेत्र आपका जो क्षेत्र आपको दिखा रहे हैं, पूर्वी चंपारण से लेके मुजफ्फरपुर, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया तक आपको यह जो क्षेत्र है, मधुबनी है, दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, यह जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र है आपका। यहाँ पर जो बूढ़ी गंडक है, यहाँ पर जो बागमती है, और यहाँ पर जो है आपको कमला बलान की नदियाँ हैं। तो यह सब जो है, यह तीनों नदियाँ का जो क्षेत्र है उसी में उत्पादन होता है। कितना मनभावन एक टोकरी में रखा हुआ है यह लीची, कितना सुंदर लग रहा है, न देखने ही से मन करता है कि इसको खाएं। तो यह बहुत सुंदर है शाही लीची, जो इतना बढ़िया कलर बहुत कम फल को देखने को मौका मिलेगा आपको। चलिए मैं लीची के बाद अब आ रहा हूँ बनाना। देखिए बनाना जो हमारा हाजीपुर का जो बनाना है उसको देखते ही मुंह में पानी आने लगता है कि कितना सुंदर हमारा यह बनाना है। और यह बनाना का मैं थोड़ा सा चर्चा कर दूं कि आपको 100 ग्राम अगर बनाना का आप खाते हैं तो 150 कैलोरीज ऑफ एनर्जी प्राप्त होगा। खाएंगे हम 100 ग्राम और कैलोरीज हमारा 150 ग्राम होगा। तो यह कितना एनर्जेटिक है आप इसी से समझ सकते हैं। इसके बाद है कि इसमें विटामिन ए भी है। आजकल हर आदमी के आंख पर चश्मा लग गया है, तो विटामिन ए का भी बहुत बड़ा है, प्रोटीन भी है, विटामिन बी भी है, मिनरल भी है, आयरन, फास्फोरस, पोटेशियम सब चीज़ है। और लेकिन लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बिहार में है, वैशाली जिला है। और वैशाली जिला में विशेष करके यह हाजीपुर जो क्षेत्र है वह आपको में काफ़ी अधिक पाया जाता है। हाजीपुर हेडक्वार्टर होता है। तो इसका कटिहार है, आपका मुजफ्फरपुर भी है, नौगछिया भी खूब है, भागलपुर में आता है नौगछिया, किशनगंज है, पूर्णिया है, ये सब में खूब उत्पादन होता है। आपको बतला दें कि अट्ठाईस हजार हेक्टेयर लैंड आपको हाजीपुर में या इसका उत्पादन में लगा हुआ है। तो यह बहुत बड़ा क्षेत्र है। मैं डिस्ट्रीब्यूशन का भी चार्ट बना दिया हूँ, डिस्ट्रिक्ट वाइज वैशाली, कटिहार, किशनगंज, भागलपुर, नौगछिया जिसको हम लोग कहते हैं, पूर्णिया है। करीब करीब फिफ्टी टू थाउजेंड हेक्टेयर में यह फैला हुआ है। बहुत क्षेत्रों में मैंने पहला पहले ही बता दिया था, फर्स्ट शुरू करने के समय ही बताया था कि सबसे अधिक क्षेत्रों में यह जो है सो इसका माने कवरेज होता है, जिससे उत्पादन भी इसका होता है। आम का इससे थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन सेकेंड पोजीशन बनाना का है, लेकिन उत्पादन में बनाना आम से ज़्यादा हो जाता है। इसकी वैरायटी जो है ड्वार्फ कैवेंडिश है, अल्पॉन है, चीनिया केला है जो आपको हाजीपुर का है, चीनी चंपा है। चीनी चंपा में आपको मिठास भी है और चंपा की एरोमा भी है, सुगंध भी है। मालभोग है, मालभोग का सुगंध तो मत पूछिए, बहुत सुंदर है। उसके बाद मुठिया है, कोठिया है, गौरिया है, ये सब बहुत ही अच्छी वेराइटीज़ है। लेकिन उसमें मालभोग बहुत ही अच्छा है। चीनिया केला का हाजीपुर का बहुत फेमस है, यही चीनिया केला ही है यहाँ पर आपका। और यह देखने में ऊपर में पीला है, नीचे में वाइट है, और वाइट इज वाइट के आप भीतर में जाएंगे तो हल्का येलोइश है, हल्का येलोइश है, जो बड़ा ही मनभावन लगता है, बड़ा ही आकर्षक और सुशोभित करने वाला लगता है। चलिए आगे मैं आपको बता रहा हूँ बनाना का प्रोडक्शन कहाँ कहाँ है, उस पर भी थोड़ा सा हम लोग मैप के आधार पर समझाने का मेरा प्रयास रहता है कि बच्चे लोग तुरंत दिमाग में आ जाता है कि देखिए यही वैशाली है, वैशाली का क्षेत्र है जहाँ सबसे अधिक उत्पादन होता है। उसके बाद भागलपुर में नौगछी, भागलपुर में नौगछिया है, वहाँ है, पूर्णिया में है, कटिहार में है, आपको किशनगंज मीन्स यह जो आपको नॉर्थ ईस्टर्न जो क्षेत्र है उसमें मुख्य रूप से यह पाया जाता है नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र में। तो यह जो क्षेत्र है यह बहुत ही फेमस है, जिसमें भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज है और इधर वैशाली है, हाजीपुर है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। आप एक बार हमने मैप के द्वारा, चित्रों के द्वारा, डेटाबेस के द्वारा सब चीज़ बतलाने का प्रयास कर रहा हूँ, जिससे आपका बेटर समझदारी होगी और बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी, बेटर मेमोरी होगी, क्योंकि जो हम बतलाने जा रहे हैं केला के बारे में यह सबसे बड़ा है, ब्रेन के लिए हेल्पफुल है। तो आप केला भी खाएंगे, आम भी खाएंगे, लीची भी आज खिला रहे हैं आपको, तो स्वाभाविक है ब्रेन तो आपका इम्प्रूव करेगा। आइए इसमें क्या-क्या है, थोड़ा सा अनराइप बनाना और बनाना राइप बनाना में हम दोनों को आपको डेटाबेस दे रहे हैं। बनाना राइप में 15 ग्राम है, क्योंकि अनराइप बनाना है जो सब्जी में होता है, ऐसा फल तो हम देखा ही नहीं कि आप इसको अनराइप में भी खा सकते हैं। कच्चा केला सब्जी के लिए बहुत अच्छा वेजिटेबल है, और बनाना <laughs> जो है सो पका हुआ वो भी आपको फल के लिए हो गया। और सबसे बड़ी बात इसका फूल जो होता है उससे भी सब्जी वगैरह बनाए जाते हैं और बहुत अच्छा रहता है। यहाँ तक कि उसके केले के जो आपको थंब जिसको हम लोग कहते हैं, स्टेम तो नहीं होता है, वो तो होता है लीफ होता है, लेकिन वह लीफ को भी बहुत तरह की सब्जी में उपयोग होता है। आ, मैं साउथ में गया था, आपको बता रहा हूँ, तो वहाँ पर केला के छिलके की आपको सब्जी और वहाँ पर तरुआ वगैरह सब खिलाते थे लोग। और केला का चिप्स भी होता है जो वहाँ साउथ में आपको खूब चलता है उस कॉमनली। तो हम लोगों के यहाँ भी अब शुरुआत होने जा रही है। सरकार बहुत एडमेंट है कि नहीं हम इसको बनाना को विभिन्न रूपों में और विभिन्न चीज़ों में इसका उपयोग करें। तो इसका चिप्स भी बहुत अच्छा है। वहाँ पर मैंने देखा साउथ में जहाँ भी गए, रामेश्वरम गए से लेकर के जहाँ भी हम गए, कन्याकुमारी वगैरह जहाँ भी गए, तमिलनाडु, केरला, सब जगह के केला का हम देखे चिप्स और बहुत ही अच्छा वहाँ का चिप्स है, चटनी है, केला के छिलका की चटनी भी होती है। तो यह बहुत ही मल्टीपर्पज़ इसका उपयोग होता है, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें इतनी फैसिलिटी है, आपको हमने बता ही दिया। इम्प्रूव ब्रेन हेल्थ, सबसे पहले एक विद्यार्थी और शिक्षक के लिए ब्रेन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। मेंटेन बैलेंस ऑफ फ्लूइड्स भी है इसमें आपको, क्योंकि इसमें पचहत्तर ग्राम बनाना में, पचहत्तर ग्राम इसमें राइप में आपको वाटर पाए जाते हैं। डाइटरी फाइबर भी है जो गट हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। सैचुरेटेड फैट भी करते हैं जो बोन बोन को स्ट्रॉन्गर करते हैं। कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी यह जो है जो poly unsaturated fat, mono unsaturated fat भी पाया जाता है। विटामिन एम ए जो है सो विजन और इम्यून सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बढ़ाने के लिए टू ग्राम पाया जाता है, बहुत अच्छा है भाई। विटामिन सी जो है पंद्रह ग्राम पाया जाता है, ये तो बहुत ही अच्छा है, खास करके अभी कोरोना काल में तो यह बहुत ही अच्छा है। हेल्दी स्किन, स्किन भी आपका आपका जो आपको मुलायम स्किन रखेगा, आपको ब्लड वेसल, बोन, कार्टिलेज इस सबको हेल्दी रखेगा। और आपका विटामिन बी सिक्स भी है जो हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है। हेल्थ की दृष्टि से यह बहुत ही अच्छा है। डिप्रेशन भी कम करेगा, मूड स्विंग करेगा, क्योंकि आजकल लोगों को भावाक्रोश बहुत रहता है और उसको बड़ा मेंटेन करता है। या अच्छा सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, ये सब भी बहुत पाए जाते हैं जो हमारे लिए फूड का फ्लूइड बैलेंस के साथ साथ ब्लड वॉल्यूम को भी मेंटेन करते हैं। और सबसे बात है कि आयरन के रखने से हेल्दी ऑक्सीजन कैरिंग फैसिलिटी इसमें बढ़ता है। डोपामाइन जो होता है वह ब्रेन को मूड और फीलिंग्स को जनरेट करता है, क्योंकि यहाँ तो लोग भावाक्रोश में रहते हैं, छोटी सी बात में भी भावाक्रोश में रहते हैं, आक्रोशित रहते हैं, तो उसको बहुत ही अच्छा करता है। डोपामाइन आप जानते होंगे बहुत इम्पॉर्टेंट है आपको, और उसकी संख्याएं, उसकी जो अमाउंट है वो कम नहीं है, 2.5 से लेकर 10 एम जी है, बहुत ज़्यादा है। और कैटकिन तो उससे भी ज़्यादा है कि आपको ब्रेन हेल्थ, ब्रेन हार्ट को यह प्रोटेक्ट करता है। सबसे बड़ी है वेट लॉस भी करता है, और उससे भी ज़्यादा है कि कैंसर को रोकता है। तो यह कैटेकिन भी बहुत महत्वपूर्ण है। केमिस्ट्री में आपको पढ़ना है, लेकिन मैं यहीं पर बता देता हूं तो आपका आ, कई तरह के क्वेश्चन आपको बन जाएंगे। डोपामाइन और कैटकिन का आजकल बहुत उपयोगिता बढ़ गई है क्योंकि कैंसर रोगी बहुत बढ़ गए हैं और हार्ट और ब्रेन तो आजकल सबसे पहला डैमेज होता है, तो इसलिए भी यह केला हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है। मैं आपको बता रहा हूँ। अब आते हैं हमारे बिहार के लिए, आपको मैं आपको बता रहा हूँ कि मखान, मखान जो है हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यह 90 परसेंट आपको भारत का 90 परसेंट मखाना जो है हम लोगों के यहाँ ही होता है, बिहार में ही होता है। और यह मखाना जो है इसको फॉक्स नट्स भी कहते हैं, लोटस सीड्स भी कहते हैं और गॉर्गॉन नट्स भी कहते हैं। कई नाम से यह फेमस है। देखिए यह जो है आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं यही मखाना है और इस यह भी कई चीज़ों में इसका उपयोग होता है, कई चीज़ों में उपयोग होता है। आपका मल्टी फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। यह बहुत ही हल्का होता है। सबसे बड़ी बात है आजकल हर आदमी से पूछिएगा कि भाई शुगर की क्या स्थिति है, तो हम शुगर पेशेंट हैं, तो भैया शुगर पेशेंट है तो मखाना खाओ, इसमें शुगर फ्री है, यह बहुत ही अच्छा है। तो यह मखाना जो है बहुत ही फ्रेश है, वाइटिश पॉपकॉर्न में भी, भुजा में भी इसका उपयोग कर सकते हैं, खीर में भी उपयोग कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। तो यह कई चीज़ों में इसका उपयोग होता है। मखाना सेक भी बहुत आजकल चलने लगा, ब्रेकफास्ट पानजीरी में भी पंजीरी इसका बनने लगा है, बहुत ही अच्छा है, ठीक है ना। और यह जो है आपको पंजीरी खीर है, शेक है, सूप है, और इसलिए इसका बहुत ज़्यादा मार्केट इसका बढ़ गया है। मखाना खीर है, ड्राई फ्रूट्स में भी इसका उपयोग होता है। यहाँ पर आप यही समझिए इस एरिया में दरभंगा में विशेष करके इसका खूब उत्पादन होता है। और आपको बता देते हैं सेवेंटी सिक्स थाउजेंड पाउंड्स यहाँ पर हैं जो यह उत्पादन करते हैं। मखाना कल्टीवेशन है मधुबनी दरभंगा में तो मुख्य रूप से है, लेकिन वेस्टर्न कोसी में सुपौल है, अररिया है, कटिहार है, पूर्णिया है, सहरसा में इसका उत्पादन बहुत ही अच्छा होता है। आइए मैं थोड़ा सा उत्पादन पर भी चर्चा कर देता हूँ मैप के आधार पर। आप लोग कमेंट कीजिएगा कि मैप और डेटाबेस या डायग्राम से आप लोग अच्छा समझते हैं या नहीं। अगर नहीं समझते हैं तो हम नहीं देंगे, लेकिन मुझे जैसा लगता है कि यह ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा होगा, आप कमेंट करेंगे। देखिए यहाँ पर आपका जो यह क्षेत्र है, यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, यह क्षेत्र आपका मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, यह एक खास एरिया में आपका है। देखिएगा यहाँ से यहाँ तक के यह क्षेत्रों में ही मुख्य रूप से यह पाया जाता है। उसमें सबसे ज़्यादा मधुबनी और दरभंगा है, उसके बाद सुपौल है, उसके बाद सहरसा है, पूर्णिया है, कटिहार है, अररिया है। मधेपुरा थोड़ा सा आपका उसके कोसी के चलते यहाँ बाढ़ पीड़ित होने के कारण यहाँ पर जो पॉन्ड है डिस्टर्ब्ड हो जा रहा है, इसलिए यहाँ पर हल्का फुल्का है। लेकिन मुख्य रूप से मधुबनी, दरभंगा, सहरसा, का सुपौल, अररिया, पूर्णिया और कटिहार में इसका मुख्य डिस्ट्रीब्यूशन है। आइए मैं थोड़ा सा आगे बता रहा हूँ। देखिए मखाना का खीर आपको देखते ही आपका मन ललच जाता होगा कि कितना सुंदर ये मखाना का खीर है। और इसमें तो उससे भी अच्छा है कि यह पैक्ड है, आपको इसमें जो फॉक्स नट्स है, इसमें चॉकलेट कोटेड भी है, इसमें कई तरह के चीज़ों को मिला करके इसको इतना अच्छा लगता है कि जब कभी मन हो एक दो खा लीजिए, बड़ा और प्रोटीनिशियस भी होता है, काफ़ी हेल्दी है और शुगर फ्री, रात शुगर का यहाँ ये नहीं है, आप इसको खा सकते हैं। हल्का चॉकलेट वाला इसमें डाल करके चॉकलेट आपका कवर्ड है, या बहुत सुंदर लगता है। आइए मैं आपको बता रहा हूँ मखाना का खीर, मखाना के खेती के बारे में बहुत कम बच्चे जानते होंगे। हम लोग तो देख हम लोग के तरफ होता ही है तो हम लोग जानते हैं। शिवहर सीतामढ़ी में तो बहुत ही कम होते हैं, लेकिन दरभंगा मधुबनी में बहुत ज़्यादा होता है। इसका जो ये पत्ता आप देख रहे हैं या फैला हुआ बहुत बड़ा बड़ा आपका रेक्टेंगुलर होता है, पूरे तालाब में फैला हुआ रहता है। इसका जड़ सहित जो पानी में रहता है, पानी में ही होता है, पॉन्ड में ही होता है। इसका फूल कमल की तरह होता है, जिस तरह से कमल पानी में होता है उसी तरह से यही भी तालाब में होता है। आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं ये कैसे यह आपको जड़ में इसका छोटा-छोटा जो आपको देख रहे हैं यही मखाना है। इसका कवर जो होता है काला हल्का रेडिश होता है, जो आपको इसको फोड़ करके फ्राई करके इसके भीतर जो चीज़ होता है वह हल्का होता है, एकदम मुलायम होता है, हल्का होता है। लेकिन इसका ऊपर वाला कवर होता है हल्का होने के कारण या क्या किया जाता है कि इससे यह जो आप देख रहे हैं मखाना निकालने वाला है या जाली से वह ऐसे करके निकालता है। तो वह एक्चुअली क्या होता है कि तीन चार महीने के बाद ये पत्ते जो हैं इसके गल जाते हैं और पॉन्ड में, और वह सब जो जड़ में ही रहता ही है और वह सब आपको पानी में नीचे बैठा हुआ रहता है। इसी के द्वारा वह ऐसे करके हिलोरता है तो उसमें बहुत सारे आ जाते हैं। और इसी में आपको क्या होता है कि अल्मुनियम का आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको अल्मुनियम का यह जो बर्तन है उसी में रखते जाता है। लेकिन आजकल नई टेक, टेक्निक्स आ गई है, नाव की तरह रहता है, इसका भी उपयोग किया जाता है। ये सब नवीन टेक्निक से अब इसका बहुत ही अच्छा उत्पादन होने लगा है, काफ़ी आर्थिक है, ठीक है ना। 600 से हज़ार रुपये किलो तक किलो मिलता है। तो यह बहुत लोग और ख़ास करके यह शुगर फ्री है, हल्का है और इसको दोनों रूप में, कई रूप में इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसका मल्टी यूज़ के चलते इसका आजकल मांग बहुत बढ़ गया है। मैं आपको अब आ रहा हूँ पाइनएप्पल्स पर आ रहा हूँ। पाइनएप्पल्स बिहार में अब वरदान साबित होते जा रहा है। आपको कल्टीवेशन इसका पाइन एप्पल का शुरुआत हुआ आपको 1990 में जब 200 हेक्टेयर में इसका कृषि शुरू की गई। अब जो है दस हजार हेक्टेयर हेक्टेयर में अब इसका उत्पादन हो रहा है और पहले कुछ खास सीजन में होता था, आजकल तो हर सीजन में इसका सालों भर उत्पादन हो रहा है। अब यह समझिए कहाँ 200 कहाँ दस हजार, तो मीन्स 50 टाइम्स इसका प्रोडक्शन जो है तीस, तीस सालों में 50 टाइम्स से 50 गुना उत्पादन बढ़ गया और आपको अब और भी तेजी से बढ़ने जा रहा है क्योंकि कई नवीन वेराइटीज आए हैं, उसके चलते इसका उत्पादन और बढ़ जाएगा। Third largest producer of pineapple है इंडिया का। यह जो है प्रोडक्शन 1.17 लाख टन है। टाइप्स ऑफ वेराइटीज है, क्वीन है, स्मूथ लिप्स है, आपका क्यू है। देखिए मैं यहाँ पर आपको चित्र के द्वारा ज़्यादा समझाऊंगा। यह आपका क्यून वेराइटी है। क्यून वेराइटी में क्या है कि इसका लिप्स जो होता है चिकना होता है, इसका किनारा जो होता है एकदम चिकना होता है। लेकिन क्यू, क्यून से ई एन हट गया तो क्यू हो गया, तो यह प्रिकल लिप्स है। मीन्स इसका जो लीफ है मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरह से इसका लीफ हो जाएंगे। मीन्स इसका प्रिकल्ड है या जो है प्रिकल्ड है, लेकिन आपको यहाँ पर छोटा सा है इसलिए नहीं दिखाई पड़ रहा है, लेकिन इस प्रिकल्ड है। मीन्स इसको अगर हाथ सटाएंगे तो आपको चुभ सकता है। तो यह है क्यू वेराइटी, प्रिकल लिप्स है। और यह क्यून जो है आपका समझिए कि स्मूथ लिप्स है। तो यह दो वेराइटीज है। इसके बाद आपको जलधूप है, यहाँ जलधूप है, लखत है, मारी मारिखस है, और उसके बाद चार्लॉट है, रोचेल्ड है, और सबसे अभी नवीन वेराइटी आई है एम डी टू वेराइटीज़। यह टिश्यू कल्चर टेक्निक से बनाया गया है टेबल पर्पसेस के लिए और जूसी पर्पसेस के लिए, जूस निकालने के लिए, टेबल पर फल के रूप में खाने के लिए बहुत ही अच्छा है यह एम डी टू वेराइटी, बहुत अच्छा उत्पादन भी है। मैं थोड़ा सा और आगे एक चीज़ बताने जा रहा हूँ कि देखिए डॉक्टर कलाम कृषि कॉलेज किशनगंज में शुरू किया गया है, जिसमें टिश्यू कल्चर लैब से रोग रहित अनानास जो हर साल 10 लाख पौधे यहाँ पर तैयार किए जाएंगे इससे, और अनानास की फसल अब 4 माह में हो जाएगी। हमारे डॉक्टर कलाम कृषि कॉलेज किशनगंज के सौजन्य से बनाया जा रहा है। यह बहुत बड़ी उपलब्धि हो जाएगी। हम लोगों को साधुवाद देना चाहिए उस उन वैज्ञानिकों को जो डॉक्टर कलाम कृषि कॉलेज किशनगंज में यह तैयार की हैं। यह कितना बड़ा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, कलरफुल लग रहा है, जो आपको आ, आ, मन करेगा कि नहीं यह अनानास यह हम खाएं। और ये रोग निरोधक क्षमता वाला प्रजाति पैदा किया जा रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन, आइए डिस्ट्रीब्यूशन मैं आपको बता दे रहा हूँ। मैं तो ब्लॉक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी कर दिया हूँ, लेकिन मुख्य रूप से आप देखेंगे इसका जो इस नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्रों में यह मुख्य रूप से है, जिसमें किशनगंज सबसे अधिक है, पूर्णिया है, मधेपुरा है, सहरसा है। और ब्लॉक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन का भी हमने डेटाबेस आपको दे दिया है, लेकिन मुख्य रूप से ब्लॉक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन उतना डेप्थ में नहीं पूछता है बीपीएससी में, लेकिन मैंने आपको दे दिया है कि अगर खास करके जो डेयरी के हैं, वेटनरी के हैं, जो आपको आपको एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के हैं या एग्रीकल्चर का बहुत सारे पोस्ट होते हैं, उस सब के बच्चे इसको वीडियो को देख करके ब्लॉक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में जान जाएंगे, क्योंकि बहुत कम इस पर डेटाबेस अवेलेबल है, बहुत कम नेट पर भी मैंने देखा है कहीं कुछ उपलब्ध नहीं है, तो बड़ी मुश्किल होता है बच्चे कहाँ से लाएंगे। तो मैं इसके लिए मैं एक आपको डेटाबेस प्रोवाइड कर रहा हूँ। चलिए आगे मैं आ रहा हूँ पपाया पर, पपीता पर आ रहा हूँ। पपीता हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। इसका ओरिजिन जो हुआ था, इसका पूरा नाम है, बॉटनिकल नाम है कैरिका पपाया है, ठीक है ना। और यह ओरिजिन एक्चुअली इसका है सेंट्रल अमेरिका और साउदर्न मैक्सिको से यह निकलता है। सेंट्रल अमेरिका में ही साउदर्न मैक्सिको का पार्ट है, ठीक है ना। तो यह मुख्य है। देखिए इसका दो बहुत ही कॉमन आजकल है कि कुछ में सीड होते हैं और कुछ पपाया में आजकल सीडलेस भी तैयार हो रहे हैं। तो दोनों पपाया है, कितना सुंदर है। सीड में बहुत सारे को सीड निकालने में दिक्कत होती है, तो सीडलेस आजकल पसंद करते हैं। पपाया में आपको बता देते हैं विटामिन सी, ए, फाइबर और हेल्दी तो है ही। कई माने से पैपिन इसमें आपको इंजाइम्स होते हैं पपाया में। और यह जो पपाया है यह आपको यहाँ तक कि मीट को सॉफ्ट करने के लिए, गलाने के लिए भी इसका उपयोग बहुत दिनों से, सदियों से इसका उपयोग होता है। इसमें हाई लेटेक्स मात्रा है, तो इसमें आपको और कच्चा अगर खाएंगे, कच्चा भी लोग खाते हैं, तो कच्चा खाएंगे तो उसमें लेटेक्स की मात्रा ज़्यादा है, तो प्रेगनेंसी पीरियड वाले लोग जो हैं उसमें वह नहीं खाएंगे क्योंकि उसमें लेटेक्स होता है, ठीक है ना, तो यह हार्मफुल हो सकता है, स्टिमुलेट कंट्रैक्शन आपको कर सकता है। तो यह जो है, लेकिन इसमें क्या क्या चीज़ पाया जाता है, कैलोरीज बहुत ही अच्छा है, 59 कैलोरीज है। मैं आपको 152 ग्राम पर आपको बता रहा हूँ। कार्बोहाइड्रेट 15 ग्राम है, फाइबर 3 ग्राम्स है, प्रोटीन 1 ग्राम है, विटामिन सी जो है सो आप देख रहे हैं 157% आरडीआई है, विटामिन ए 33% है, फॉलेट विटामिन बी नाइन जो है 14% है, पोटेशियम 11% है और calcium, magnesium, vitamin B one, B three, B five, E, K सब पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट जो कैरोटिनॉइड्स कहलाते हैं ये भी पाए जाते हैं और वह खास करके लाइकोपीन टाइप के पाए जाते हैं जो बहुत ही हेल्पफुल है। मैं आपको बता रहा हूँ यह जो है आपको एंटीऑक्सीडेंट जो है उसको एब्जॉर्ब करता है, बेनिफिशियल एंटीऑक्सीडेंट्स है जो बॉडी को एब्जॉर्ब करता है, जो अन्य फ्रूट्स की जगह ज़्यादा है। Antioxidant including carotenoids found in papaya can neutralize free radicals यह करता है। अल्जाइमर्स रोग वाले के लिए बहुत रामबाण है। वैशाली, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय और पटना में इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, आप ध्यान रखेंगे। आप देख रहे हैं यह पपीता कितना छोटा-छोटा पपीता का पौधा है और कितना पपीता है कि अगर हम मान लीजिए 5-6 पपीता को भी अगर रोप दें तो सालों भर हम लोगों को चटनी से लेके सब्जी से लेके फल से लेके सब चीज़ हमको उपलब्ध हो जाएगा। तो आजकल छोटे-छोटे जगहों में भी इसके छोटे-छोटे प्लांट्स का उपयोग करके हम इससे पपीता का सब्जी प्लस आपको हम इसको फल के रूप में उपयोग करते हैं। आइए इसका डिस्ट्रीब्यूशन मैं बतला दे रहा हूँ। डिस्ट्रीब्यूशन इसका बहुत महत्वपूर्ण है, जो आपको देख रहे हैं इस खास एरिया में है, यह मुजफ्फरपुर, वैशाली, पटना से लेकर के आपको बेगूसराय, समस्तीपुर से होते हुए यह आपको यहाँ तक पाए जाते हैं। मुख्य रूप से मुजफ्फरपुर, वैशाली, पटना, समस्तीपुर, बेगूसराय में यह मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इसको ध्यान में रखेंगे। मैं आपको पपीता का जो वेराइटीज़ है उस वेराइटीज़ पर आ रहा हूँ। इसकी वेराइटीज़ है पूसा ड्वार्फ है, पूसा मैजेस्टी है, पूसा जियंट है, पूसा डिलीशियस है। देखिए पूसा आपका ड्वार्फ के छोटी सी प्लांट्स है, लेकिन इसमें आपको लगभग 1.2 केजी का यह एक से लेकर के दो के जी का या आपको पपीता निकलता है। उसा पूसा मैजेस्टी में एक से डेढ़ किलो तक निकलता है। इसमें यह जो है पूसा मैजेस्टी की है। पूसा जियंट तो आपको बहुत बड़ा है, अढ़ाई किलो से लेके तीन किलो तक यह पूसा जियंट प्रोड्यूस करता है। और यह जो है पूसा डिलीशियस है, यह टेस्ट के लिए बहुत खासियत है। देखिए एक पेड़ में आप समझिए पचास से ऊपर ये आपका पपीता निकल रहा है, पका हुआ। मन करता है कि इसे तोड़ करके हम लोग खाएं और बांटें। इतना मनभावन है, कुछ कहने के लिए नहीं। चलिए आज हम फल के बारे में बताए हैं, नेक्स्ट हम आपको बताएंगे सब्जी के बारे में, बिहार की सब्जी के बारे में, उसके बाद और आपको एग्रीकल्चर के बताएंगे। जय हिंद।